वैसे तो दुनिया में रहस्मी ख़वरों की कोई कभी नहीं है पूरे दुनिया रहस्यों से भरी बड़ी है कुछ रहस्य ऐसे भी हैं जिनको समझपाना असंबर भी लगता है आज हम आपको एक ऐसे ही आश्चर जनक कहानी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे ये घटना जुलाई 1954 की है दोपैर के साड़े बारा बज रहे थे एक यूर्योपियन विमान टोक्यो के हेनेडा हवाई डे पर लैंड हुआ विमान में सवार सभी यात्री नीचे उत्रे और चकाउंटर की तरफ बढ़े वहाँ बैठे दिकारी सभी यात्रियों के पासपोर्ट की जाच कर रहे थे तभी उन्हें एक ऐसा यात्री मिला जिसके पासपोर्ट को देख भहरान रह गया यात्री के पासपोर्ट पर टॉरेट नाम के देश का नाम लिखा हुआ था जाच कर रहा है अधिकारियों ने इससे पहले कभी ऐसे किसी देश का नाम नहीं सुना था उन्हें वो यात्री संदिक दिलगा इसलिए उन्होंने इसकी सूचना सुरक्षा अधिकारियों को दी जिसके बाद उस यात्री को पूछताश के लिए अलग कमरे में ले जाया गया अधिकारियों ने सबसे पहले तो उससे जापान आने का कारान पूछा इस पर उसने बताया कि वह एक कारोबारी है और बिजनस के सिलसिले में यहाँ पर आया है सुरक्चा अधिकारियों ने उस रहसमे यात्री के पास्पोर्ट की जाच की जिस पर उसे देश का नाम टॉरेड लिखा मिला उन्हें भी बड़ा आश्चर हुआ कि क्या सच में ऐसा कोई देश है अधिकारियों के पूछने पर उसने बताया कि इस पास्पोर्ट पर ये कोई उसकी पहली यात्रा नहीं है बलकि वो यूरोप के कई देशों में भी जा चुका है अधिकारियों को उसकी बात सुनकर बड़ा आश्चर हुआ क्योंकि उसके पासपोर्ट पर अन्य देशों के जो मोहर लगे थे वो बिलकुल असली थे फिर भी वो इस बात को मानने को कतई तयार नहीं थे जिस देश शेवा यात्री आया है असल में वो देश धर्ती पर है सुरक्षा अधिकारियों ने यह जानने के लिए कि टॉर्ट आखिर धर्ती पर है कहां उस यात्री को दुनिया का मैप दिखाया और उससे पूछा कि उसका देश कहां है इस पर उस यात्री ने अंडोरा नाम के एक देश पर उमली रखते हुए कहा कि यह उसका देश है लेकिन उससे यह समझ नहीं आ रहा था कि टॉर्ट की जगह अंडोरा क्यों लिखा हुआ है यह सुनकर अधिकारी और भी ज़्यादा अहरान हो गया कि आखिर यह शक्स खुद को एक कालपनिंग देश का क्यों बता रहा है लेकिन उसके पासपोर्ट वीजो और अन्य दस्तावेजो को देखकर लग रहा था कि वो सच बोल रहा है अब वो रहस में यात्री सच बोल रहा है या जोट यह जानने का एक ही उपाय था और वो यह कारोबार के सल्चले में किससे मिलने आया था अधिकारियों के पूछने पर उसने कमपनी का नाम बताया जहां उसे जाना था साथ ही उस होटल के बारे में भी बताया जहां उसे ठहरना था इसके बाद अधिकारियों ने उस कंपनी और होटल में संपर्क किया लेकिन उन्हें ऐसी किसी भी व्यक्ति को पहचानने से इनकार कर दिया जब जाच अधिकारियों को लगा कि शायद ये कोई शातिर अभिरादी है जो कि अपनी पहचान शुपा रहा है और यहां किसी घटना को अंजान देने के लिए आया है इसके बाद उन्होंने उसका सारा समान जब्त कर लिया और उसे पुलिस की कड़ी निगरानी में एक होटल के कमरे में बंद कर दिया गया अगले दिन जब कमरे का दर्वाजा खोला गया तो पुलिस यह देखकर चौक गई कि कमरे में कोई है यह नहीं जबकि बाहर पुलिस का पहरा था और कमरे की सभी खिड़ियों को पहले ही सील कर दिया गया था पुलिस को ये जानकर और भी ज़्यादा आशर हुआ कि उसका जो पासपोर्ट, वीजा और अन्निकागजाज जबत किये गए थे वो भी गायब थे अब किसी को भी ये समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये हुआ कैसे Social Media पर इस घटना को लेकर कई कहानियां प्रचलेता है कोई कहता है कि वो रहस्माई शक्स दूसर्य दूनिया से आया था और कोई कहता है कि वो किसी पैरलल युनिवर्स से आया था आपको हमारा आज कर वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बता है और अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें थैंक यू